जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Indian Army Gyan में। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर से आपके लिए लेके आए हैं एक धांसू पेपर। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसा पेपर है जो हमारा पिछले एक सेंटर में हुआ था, आर ओ एच क्यू का second part of this video हम लेके आए हैं दोस्तों। पहला वीडियो का इस, इस पेपर का पार्ट हमने पहले डाल दिया है जो था जीके का पार्ट, और आपने उसको बहुत प्यार दिया दोस्तों। लग, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा पेपर, इसलिए आपने बहुत ज़्यादा बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आया हमें उस वीडियो पे। सो, इसी, उसी बेस पे हमने इसका सेकंड पार्ट तैयार किया है दोस्तों। सो प्लीज़ हमारा ये वीडियो चलते चलते शेयर ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी कहिए कि ये वीडियोस को प्रमोट करें ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके दोस्तों, क्योंकि आने वाला पेपर जो आने वाला ट्वेंटी सेवेंथ जून को पेपर्स जो स्टार्ट होने वाले हैं, चाहे वो सेंटर के हों चाहे वो रैली भर्ती के हों, सो उनमें उन पेपर्स में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है दोस्तों, बहुत ज़्यादा फ़ायदा। तो विदाउट एनी डिले दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सो हमारा पहला क्वेश्चन आएगा साइंस का। जीके हमने सॉल्व कर ली थी, तो हमारा पहला क्वेश्चन है साइंस का, that is largest gland in human body. मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है दोस्तों? आपके पास चार सेकंड हैं, सॉरी पाँच सेकंड हैं, एक दो तीन चार और पाँच। अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए अगर आपको आता है तो। आंसर इज यकृत, liver. Liver is the largest gland of our body. तो next question, when a moving train stop suddenly a man land tends to fall dash. कोई अगर ट्रेन गाड़ी में बैठे हैं, रेलगाड़ी में बैठे हैं, तो एकदम वो चलते चलते रुक जाए तो आपका शरीर कैसे रुक, आ, आगे की ओर झुकेगा, पीछे की ओर झुकेगा, दाईं और बाईं ओर कहाँ झुकेगा? सो प्लीज़ अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जल्दी से जल्दी option A B C D करके बताइए दोस्तों। आपको इस क्वेश्चन से हम जैसे क्वेश्चंस पूछते हैं आपकी प्रैक्टिस होगी दोस्तों आंसर देने में कि विद इन फाइव सेकेंड्स कैसे आंसर देना है। तो इसका आंसर है अपनी बॉडी अपवर्ड डायरेक्शन में, अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करती है दोस्तों, अपवर्ड आगे की ओर, ठीक है दोस्तों। सॉरी फॉरवर्ड, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करती है, ऊपर नहीं, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करती है, ठीक है दोस्तों। फ्लो फ्लो में बोला गया अपवर्ड, बट फॉरवर्ड आगे की ओर झुक जाते हैं हम जब भी ट्रेन एकदम चलती चलती स्टॉप हो जाती है। सो ये हमारा गति का, न्यूटन की गति के नियमों में से एक नियम है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। The rabies is caused by, rabies किसके कारण होता है दोस्तों? रेबीज होता है, आंसर जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में दोस्तों, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं हम। So please give the answer. पांच सेकंड हो गए हैं हमारे ऐसे ऐसे बोलते हुए। So please give the answer. Answer is डॉग बाइट, कुत्ते के काटने से रेबीज हो जाता है दोस्तों। तो जिससे चौदह चौदह इंजेक्शन नहीं लगते वो वाले। अब अब तो चलो एक आ गया इंजेक्शन, पहले चौदह इंजेक्शन लगते थे कुत्ते के काटने से। सो, उसके बाद natural sources of energy, natural source of energy कौन सा है दोस्तों? इलेक्ट्रिसिटी है, फ्रिक्शन है, बैटरी है या सन? जी हाँ दोस्तों, ये तो जग जाहिर है कि हमारे सूर्यदेव, हमारे सूर्यदेव क्या हैं? नेचुरल सोर्स ऑफ एनर्जी हैं, हमारे नेचुरल सोर्स हैं, हमारी प्राकृतिक सोर्स हैं हमारे एनर्जी के, हमें ऊर्जा देते हैं। नेक्स्ट कौन कौन सा है? हम यहाँ से मिलता क्या है? विटामिन। कौन सा मिलता है विटामिन? विटामिन डी मिलता है दोस्तों। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। Which mirror is used in the headlights of the cars? है कार्स की हेडलाइट्स में, कार की जो आगे वाली मोटर कार की जो हेडलाइट्स होती हैं उसमें कौन सा मिरर यूज होता है? आप देखिए दो तरह के मिरर्स मैं आपको बताऊंगा, एक ये है, ये है कनकेव और ये है कन्वेक्स। तो इनमें से कौन सा मिरर? ये वाला मिरर, कन्वेक्स मिरर यूज होता है दोस्तों, उत्तल दर्पण यूज होता है उसमें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है which of the following is the universal recipient of blood? वह कौन सा रक्त समूह है जो सर्वग्राही है, जो सबका ब्लड ले सकता है? अब देखो बता दूं दोस्तों, ओ जो है ओ रेसिपिएंट है, सॉरी गिवर है, देता है सबको, ये सबको प्रदान करता है, गिवर। बट रिसीव कौन करता है? रिसीव करता है ए बी प्लस, ये है राइट आंसर। ठीक है दोस्तों, ये है receiver A B plus, A B positive. Next question की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। Seismograph is used to measure. Seismograph का उपयोग मापने किस चीज, किस चीज को मापने के लिए किया जाता है सीस्मोग्राफ का उपयोग? Blood pressure, earthquake, earthquake, heart beat, heart beat, flow of control, किसको? जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर है अर्थक्वेक को मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है दोस्तों। एसआई यूनिट ऑफ पावर, जल्दी से इस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। विदाउट विद्युत का एसआई मात्रक क्या है? विद्युत का एसआई मात्रक, एसआई मात्रक ऑफ पावर, एक, दो, तीन, चार और पांच। Right answer is what. Next question की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा in our body ligaments, ligaments. अब स्नायु क्या करते हैं? स्नायु क्या करते हैं दोस्तों? स्नायु या तो मसल्स को बोन्स के साथ जोड़ते हैं, मसल्स टू मसल्स जोड़ते हैं, मसल्स को स्किन्स के साथ जोड़ते हैं, या बोन टू बोन जोड़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारे लिगामेंट्स किसको किसके साथ जोड़ते हैं? मसल टू बोन जोड़ते हैं दोस्तों, मसल्स टू बोन। अब देखिए दोस्तों, जो क्वेश्चंस तो बोलने में थोड़ा टाइम लग जाता है, उसमें आपके, आपके लिए गिनती नहीं करूंगा वन टू फाइव, उसमें आपको बोल, बोलने के पश्चात तत्पश्चात बाद ही आपको आंसर देना पड़ता है। Immediately after finishing my repeating the questions, ठीक है, you have to give the answer. So next one is the compounds of carbon and hydrogen are called. Carbon और हाइड्रोजन के यौगिक को क्या कहते हैं? शुगर, कार्बोहाइड्रेट्स, हाइड्रोकार्बन्स या organic compounds. So the right answer, please give your answer in the chat box, ठीक है। So the right answer is hydrocarbons. Next question की ओर बढ़ेंगे without any delay. Chemical symbol of sodium is dash. Chemical symbol of sodium, जी हाँ दोस्तों जल्दी से बताइए, N U so S O N A या एस डी। राइट आंसर है दोस्तों इसका राइट आंसर सोडियम का है N A. N A is the symbol of sodium. Next question की ओर बढ़ो दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है bauxite an ore of which metal. Bauxite किस धातु का अयस्क है? जी हाँ दोस्तों, बायस, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? A gold, B aluminium, C copper या D tin. So the right answer is दोस्तों right answer aluminium. Aluminium, aluminium is the right answer. Next है सल्फ्यूरिक एसिड किसको कहा जाता है? या हाँ एक और चीज बता दूं आपको, सल्फ्यूरिक एसिड होता है ना, किंग ऑफ एसिड्स होता है दोस्तों, किंग ऑफ एसिड, ये एसिड्स का राजा है जो आपको बताऊंगा सल्फ्यूरिक एसिड। इसका रासायनिक सूत्र क्या है? That is H two S O four, hydrogen sulphuric acid, H two S O four. So the right answer is this. Which among the following is the reason of heart attack? जी हाँ दोस्तों, हार्ट अटैक आने का क्या रीजन होता है? ब्लड यूरिया बढ़ जाना, ब्लड में यूरिया की मात्रा बढ़ जाना, ब्लड प्रोटीन का बढ़ जाना, ब्लड में प्रोटीन बढ़ जाना, या कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाना, या ब्लड शुगर का बढ़ जाना। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर है हमारा राइट आंसर इज कोलेस्ट्रॉल। जब कोलेस्ट्रॉल जमता है तो हमारा खून थिक हो जाता है, थिक होगा, गाढ़ा होगा, तो हार्ट अटैक आता है दोस्तों, हार्ट अटैक आता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। Next question is which substance is used in thermometer. Thermometer में ताप मापने के लिए कौन सा पदार्थ यूज होता है? ऑयल, तेल, वाटर, पानी, आयरन, लोहा, मरकरी या पारा जिसको बोलते हैं। So the right answer is mercury is the right answer. Mercury हम थर्मामीटर में यूज करते हैं दोस्तों ताप मापने के लिए। सो, उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों, उम्मीद है। प्लीज़ ऐसे ही हमारे वीडियो को प्यार देते रहिए, शेयर करें जितना हो सकता है हमारे इस वीडियो को, हमारे चैनल को। नए जो अभिभावक हैं अभिभावक हैं हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इससे हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है दोस्तों। आप इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें, क्योंकि जितना शेयर करेंगे उतना ही किसी और नए स्टूडेंट का फ़ायदा हो सकेगा दोस्तों। सो बने रहिए हमारे साथ, ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, जय।